Current, Voltage और Resistance. दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था electronics के बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में, जहां पर मैंने आपको अलग-अलग electronics के बारे में बताया था। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, आप उस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। आज की इस वीडियो का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वो है Current, Voltage और Resistance के बारे में। अगर आप दोस्तों electronics या electrical के स्टूडेंट हैं तो ये तीनों चीज़ें आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस वीडियो में हम इन तीनों के बारे में समझेंगे एकदम बिल्कुल आसान तरीके से कि Current, Voltage और Resistance क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Current की। बेसिक डेफिनेशन की बात करें तो दोस्तों current is the flow of electrical charge carriers like electron. तो इलेक्ट्रॉन की फ्लो को हम बोलते हैं Current. जब हमारे इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं तो हमारा Current भी फ्लो होता है। अब दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, अगर आपने नहीं पता तो आप उस वीडियो को ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों कोई भी तार हो, अब यहाँ पर देख सकते हैं ये एक वायर है यहाँ पर कॉपर का, तो इसमें दोस्तों होते हैं करोड़ों अरबों इलेक्ट्रॉन। अब दोस्तों जब ये इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रॉन इसमें फ्लो हो रहे हैं, तो जब ये इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं तो उनकी फ्लो होने से हमारी electricity फ्लो होती है। तो इसको आप आसान तरीके से इस प्रकार से समझ सकते हैं। कोई एक वाटर पाइप है जिसमें से ये वाटर पाइप हो गया हमारा तार या वायर, और इसमें से जो पानी फ्लो हो रहा है ये हो गया हमारा Current. तो कुछ इस प्रकार से आप इसको बेसिक तरीके में समझ सकते हैं कि कोई वाटर पाइप है, ये हो गया हमारा वायर, और इसमें से जो वाटर फ्लो हो रहा है या वाटर आ रहा है ये हो गया हमारा Current. अब बात करते हैं Voltage की। तो Voltage की दोस्तों आपको अलग-अलग डेफिनेशन देखने को मिल सकती हैं। जो बेसिक डेफिनेशन है वो ये है कि voltage describe the pressure that pushes electricity. और दूसरी डेफिनेशन दोस्तों आपको इस प्रकार से भी देखने को मिल सकती है, voltage is the difference in electrical potential between two points. तो Voltage दोस्तों मैं आपको आसान तरीके से समझाऊं तो देखिए दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि जो एक वाटर पाइप है ये हमारा एक वायर है और इसमें से जो वाटर निकल रहा ये हमारा Current है। अब दोस्तों मैंने आपको एक और चीज़ बताई कि जब ये इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं तो हमारा Current भी फ्लो होता है। तो अब दोस्तों ये इलेक्ट्रॉन देखिए घूम रहे हैं, मीन्स फ्लो कर रहे हैं, तो इनको फ्लो कराने में कोई फोर्स तो लग रहा होगा ना, इधर से कोई धक्का तो लगा रहा होगा ना, तभी तो ये इलेक्ट्रॉन इस साइड के लिए फ्लो हो रहे हैं। तो जो ये दोस्तों फोर्स लगता है या फिर ये जो धक्का लगाता है ये होता है हमारा Voltage. जिस प्रकार से दोस्तों हम अपने घरों में एक इलेक्ट्रिक मोटर लगा लेते हैं सुबह सुबह अपने पानी को ऊपर ले जाने के लिए, तो वो क्या करती है मोटर एक फोर्स लगाती है, उस फोर्स से हमारा वाटर, उस स्पीड से हमारा वाटर ऊपर चला जाता है। दोस्तों जो Voltage होती है, Voltage भी Current को फोर्स लगाता है फ्लो होने के लिए। इस प्रकार से ये वाटर पाइप है, ये हमारा वायर है और ये हमारा वाटर इसमें से फ्लो हो रहा है। अभी कितने फोर्स से फ्लो हो रहा है वो फोर्स होगी हमारा Voltage, इसलिए इसको हम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी बोलते हैं Voltage को। ये हो गया दोस्तों Voltage.
अब Resistance, तो दोस्तों Resistance की जो डेफिनेशन होती है वो होती है resistance is the measure of the opposition to current flow in an electrical circuit. हिंदी में दोस्तों बात करें तो Resistance वह गुण होता है पदार्थ का जो अपने में बहने वाली विद्युत धारा का विरोध करता है किसी electrical सर्किट में। इसको मैं दोस्तों आसान तरीके से बताऊं तो Resistance एक प्रकार की रुकावट होती है। अब देखिए दोस्तों, ये मैंने आपको बताया जो वाटर पाइप है वो हमारा वायर है, उसमें से जो वाटर फ्लो हो रहा वो हमारा Current है। अब दोस्तों क्या हो कि इसमें मैं बीच में एक वाल्व लगा दूं इस प्रकार से, या फिर इस प्रकार से एक वाटर नॉब लगा दूं, तो इसके थ्रू दोस्तों मैं कंट्रोल कर सकता हूं कि कितना वाटर जाए। मीन्स इसके थ्रू मैं एक रुकावट डाल सकता हूं। सपोज इसको मैं टाइट कर दूंगा तो इधर से हमारा Current फ्लो ही नहीं हो पाएगा। तो ये दोस्तों मैंने क्या हुआ, यहाँ पर एक रुकावट डाल दी, मीन्स बाधा लगा दी, तो ये हो गया हमारा Resistance. इसको दोस्तों अगर मैं आधा लगाऊंगा तो मेरा इधर से आधा ही वाटर फ्लो होगा। तो इसी प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं, ये हमारा Resistance है, ये हमारा जो पाइप है, ये हमारा तार है, वायर है, इसमें जो वाटर फ्लो हो रहा है ये हमारा Current है। तो इसके थ्रू हम जो है कंट्रोल कर सकते हैं कि कितना वाटर जाए या कितना वाटर फ्लो ना हो। मीन्स ये एक प्रकार से रुकावट यहाँ पर डाल रहा है। तो ये होता है दोस्तों हमारा Resistance. मीन्स जो बाधा होती है उसी को हम Resistance बोलते हैं। इसके बाद दोस्तों एक और चीज़ आप समझ लीजिए, जितना ज़्यादा चौड़ा पाइप होगा या मोटा पाइप होगा उसमें से ज़्यादा पानी जाएगा, और जितना पतला पाइप होगा उसमें से कम पानी जाएगा। तो इसी प्रकार से हमारे वायर में भी है, जितना ज़्यादा मोटा हमारा वायर होगा उतना ज़्यादा Current फ्लो होगा, और जितना पतला हमारा वायर होगा उतना कम Current फ्लो होगा। तो जो तार की मोटाई होती है वो हम ये भी बोल सकते हैं कि पतले तार का Resistance ज़्यादा होता है और मोटे तार का Resistance कम होता है। एक बार फिर मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, कोई वाटर पाइप है वो हो गया हमारा वायर, उसमें से जो वाटर फ्लो हो गया वो हो गया हमारा Current. वाटर कितनी स्पीड से कितनी फोर्स से आ रहा वो हो गया हमारा Voltage. और ये जो नॉब आप देख रहे हैं, इस नॉब के थ्रू दोस्तों हम उसमें रुकावट डाल रहे हैं, तो ये जो रुकावट है ये हो गया हमारा Resistance. तो Current Voltage Resistance कुछ इस प्रकार से हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। Current की दोस्तों जो यूनिट होती है वो होती है एम्पियर, और इसको हम आई से लिखते हैं। अगर आपको कहीं भी electrical में या फिर electronics में लिखा दिख जाता है आई, तो उसका मतलब है हमारा इलेक्ट्रिक Current. Voltage की जो यूनिट होती है वो होती है वोल्ट, इसको हम वी से लिखते हैं। Resistance की जो यूनिट होती है वो होती है ओम, इसको कुछ हम इस प्रकार से ओम का सिंबल बनाकर लिखते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप Current, Voltage और Resistance के बारे में समझ गए होंगे। अगर दोस्तों आपको इस वीडियो में समझ आया है Current, Voltage और Resistance के बारे में, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, Share कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो लोग भी इसको देख सकें। और अगर आपके कोई सवाल है या कोई डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो बस दोस्तों फिलहाल के इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।